हाई फ्रेंट्स आज मैं आपको दिखाऊंगा फैब के बिल मशीन के बारे में जो अलग-अलग दो तरक की मशीन हैं एक यह है बीपी ट्वैंटिफाइटी प्लस और दूसरी वाली है बीपी जॉइफ प्लाटीन तो इनका मेन जो बिल फॉर्मेट है तो आपको कैसे पता करन हो हैं यह देख सकते हैं इसका बिल साइज जो है दो इंच का है इसको चेक करने के लिए आपको शिट बटन प्रेस करके यह बटन प्रेस करनी है जैसे कि मैं लॉग-इन कर लेता हूँ पहले इसके अंदर enter커 प्रेस शिफ्ट यहां पिर लाइट ब्लिंग होता जाहेगा देखिए और फिर मैं इसको यह करता हूँ तो जो यह पेपर साइज है दो इंच की पेपर साइज है और इसके अंदर जो पेपर साइज है वो 3 इंच की पेपर साइज है इसके अंदर भी हमें लॉग-इन कर लेगा पहले है वान एंटर फाइल टाइम जीरो एंटर रजिस्टर क्रेडिट एंट रिटेल बिल यहां पर मैंने शिप प्रेस किया और पर को अप किया तो यह बैसिक सी चीज है हर कोई आपको नहीं बताता यह चीज और अभी हम लोग देखेंगे बीडिंग कैसे होता है द यहां पर मैंने एक आइटम चस्ट एंटर किया और यहां पर कॉंटिटी उसका डाल दिया एंटर और फिर और एक आइटम टी शर्ट्स इसका बाइडिफॉल्ट रेट 350 है इसको 450 भी कर सकते हैं एंटर किया देन उसके बाद प्रेंट कि आप देखेंगे यहां पर यह बिल आई है कि एपी फूर सर्विस जी डीटेल सारे दिये हुए है इसमें और यह काफी अच्छी बिल है अभी इसी मशीन में आपको बिल एडिट कैसे करना हो दिखा रहता हूं जैसे कि आपने दो आइटम यहां पर डाल दी और इसमें आ गहुट सारे लोग बोलते हैं यहां पे कुछ प्रेस नहीं होता है तो इसके लिए आपको एक function है जो backspace स्वेस यह दिख रहा है इसको प्रेस करना है इंटर करके item को सीलेक्ट और जैसे आप एंटर करोगे यहाँ पर ब्लिंग करेगा तो आप अप एंड डाउन एरो से जैसे की कैंसल करना चाहते हो इस पहले आइटम सेलेक्ट कर लिए कौन सी आइटम आपको एडिट करनी है फिर उसके पर एंटर कीजिए इसको कॉंटिटी में भी एडिट कर सकते प्राइस में मैं भी एडिट कर सकते जैसे कि अब मैं इसको हटा देता हूं यूश्यर यस रिमोड अभी अपने पास एक यह आइटम बची है तो अभी इस के दवरान आपको यह आइटम को बिल मोड पे लाना है तो पहले यहां से जो ब्लिंग कर रहा है करसर उसको एंटर करके यहां से हटाना है फिर देन उसके बाद कैंसल एक बार प्रेस करनी है और फिर अब प्रिंट करके देख लिए यहां पर एक यह आइटम भी लाई है अब तो अब इसमें कैसे बीलिंग होता है यह देख लीजिए इस मशीन में बीलिंग के लिए आपको काउंटर नंबर मैंने डाला है इसमें काउंटर नंबर सिलेट कीजिए फिर आइटम नंबर डालीजिए इसका कॉंटिटी इसको फिर बजडी मसाला इंटर देन पाया मसाला यह रेस्ट्रेंट में सेट की हुई मशीन है सेम उसी तरह से वर्क करती है लेकिन इसमें आइटम अलग डाली हुए है इसका डिस्प्ले भी चार लाइन का है एक दो तीन चार लाइन दिखरे इसमें उसमें दो लाइन का डिस्प्ले यहां पे दो ही लाइन आ रही एक और दो तो यह भी एक डिफरेंस है उसमें मैं प् काउंटर नंबर हो गया आपका टाक्स डीटेल हो गया आपकी यह सारे चीज़े इसमें अबलेबल हैं तो अब भी हम लोग क्या करेंगे दोनों मशीनों में के ओटी कई से सेट करते हो देखेंगे इसमें गया मेनू बटन प्रेस किया देन उसके बाद डाउन एरो सेटिंग्स के अंदर एंटर एक बार फिर उसके बाद डाउन एरो डाउन एरो बिल्ट फॉर्माट यहां पर आपको रुकना है फिर एंटर फिर इसको इनेबल करना है इसमें टेबल नमबर आपको पूछेगा यहां पर 250 का लिमिट है तो मैंने सारे एंटर करती है अभी आपको यहां पर पूछेगा क्योटी जन्रेट के लिए और एक ओप्शन आपको इनेबल करना होता है जैसे की सेम बिल्ट फॉर्माट में ही जाके आपको यूदी अपके नीचे सेकंड ओप्शन है क्योटी नेबल मशीन विल रिस्टार्ट अन देन वे विल कंटिनू दूजिंग उसर डी एंड लॉग इन पास्वार्ट अभी मैं टेबल नंबर एंटर किया इसमें ए टी शिर्ट के इटम में हटा देता हूं या से टेबल नंबर टैन सम्राइट में सड़ पाओ उने लिवी सर दही यह वाल इटम दो चाहिए है अभी यहाँ पर जब मैंने प्रेंट प्रेंट प्रेस किया तो क्योटी पूछ रहा है क्योटी प्रेस किया है यह अपर यह क्योटी आ गया सारे आटम सही है दो कॉंटिटी लास्ट वाली आइटम का तो अभी इस बील में दस नंबर टेबल में आप और कुछ भी आड़ कर सकते हैं जैसे कि आइटम सर्च बाइन एम यह भी दिखा रहे था कि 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 यह अप्शन भी है इसमें कि इसकी कुछ एक्स्ट्रा इटम सर्च करते है एक्स्ट्रा फरसान बाउल एक्स्ट्रा शेव इसको एड़ किया दो बाउल के अब क्यों यह अभी सारी टोटल इटम्स हो गई है है कि यह दो यह दो चार उपर वाली चार टोटल आट आट आइटम्स हो गई है तो अब हम इसका बिल बना देते दस नंबर टेबल परेंट और बिल के लिए तो टोटल अपने आइटम्स है यह आट हो गई है इस सारे के सारे आइटम्स अपने आ गए हैं तो इसमें करेंगे बिलिंग और इसमें कैसे क्योंटी नैबल करना हो देख लिए मेनु में जाके इसमें ऑप्शन है बिल्ट सेटिंग इसमें भी सेमी तरीके से करना है अब को यूड़ अपको इनैबल करना है काउंटर नमबर आ रहा है एक से लेके टूफिप्टी लास्ट विमिट जो है हो सेट कर दीए फिर इसके बात क्योटी ऑप्शन इनैबल इसको भी नेबल कर दिया काउंटर नमबर एक जाल दिया यहां पे एक स्वेजर अइटम कोटा दिया काउंटर नमबर पारा पास नमबर फैशन जोलरी इसको खुटा प्याइब बेजाल असुन फ्राइब प्रेंट क्योटी के लिए डारेक्ट तो यह आपका क्योटी आगे जला सुन फ्राइब यह टेबल नमबर बारा है तो इसमें हम लोग करेंगे बारा में और कुछ आइटम्स एड़ करेंगे मसाला पापर अबाड़ी साथ मुंदी मसाला और इसमें भी सर्च पाइनेम करते हैं पहले शिप्ट प्रेस की हटा दीजिए और फिर सर्च और रोटी को सिलेक्ट किया और फिर एंटर किया तो यह टोटल मसाला हम बाड़ी मुंदी मसाला असला पापर यह सब आड़ हो गया विसका बिल भी सुसी तरीके से बनाना है इसको टेबल अमर बार डाल दिया प्रिंट करना है प्रिंट के लिए अपन डाउन आरो प्रेस करने प्रिंट बिल को करना है तो इसकी बिल भी आपको आ गई है उसी तरह से इसमें चाहिए तो आप HSN हटा सकते हो उसके लिए आपको यहाँ पर जाना है कि सेटिंग्स बिल फॉर्माट में आप पैरो प्रेस कर रहा हूं है ताकि आसानी से मिले क्योंकि इसमें बिल फॉर्माट में बहुत सारे आप्शन्स है तो HSN मिल गया है इसको डिजाबल कर दिया अभी मैं आपको एक बिल बना कि बताता हूं प्रेशन ट्रॉलरी पीसी कॉर्ड तो यह मोस्टली एचेसन वाले जो होते हैं को क्लोधिंग के शॉप क्लोधिंग सेंटर या फिर अलग-अलग दुकानों में यूज होती है तो इस तरीके से अभी विदाउट एचेसन को प्रेंटिंग होगा लेकिन आप यहाँ पर सेम चीज़ देखांगे A B C D अलग-अलग टाइप के मैंने आइटम सेलेक्ट किये जिनका टैक्स अलग-अलग है तो वह भी यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है तो 5% 12% और 18% तो यह आप्शन ही है यह मशीन में भी है और यहाँ पर आपके अलग-अलग अलग-अटम से हैं तो बॉट करें रिपोर्ट का एंटर अट्व टाइकफ के लिए आपको मैनि पटन परहिश करनी है जिन के लिए सब्सक्राइबुपत्तर चरफ नहीं सम्री और डीटेल चेश्य४ोएस अने ऐस तोह प्रे उच तो प्रिकाइप बहलता ओ्मamıर्पवर्छर गाउरमें ल हाइप आपको Monthly, Yearly, Rate-wise, UDF-wise, Hourly और ये User-wise पिर Monthly तो हमें जो निकालनी है निकाल सकते हैं अभी मैं फिलाल आपको दिखा देता हूँ जो जिक्कत ज्यादा आती है लोगों को Detail Report में चाहिए आइटम-wise रिपोड निकालने में तो करंडे सेलेक्ट किया इसमें प्रिवियस और करंडे आपको मिलेगा इसमें का इसमें खाली दो दिन का रिकॉर्ड मेंटेन रहता है बिल वाइस और आइटम-wise का करंडे और प्रिवियस दे का बाकि अब Monthly, Yearly तो कभी बिल ले सकते हैं तो करंडे सेलेक्ट किया फ्रम वन टू जो भी मेरी लास्ट आइटम है उसको मैंने डाल दिया और रॉंग करके बता रहा है तो मैं अभी चेक करूंगा मेरी लास्ट आइटम क्या है 66 89 तक तो नहीं है, 88, 78, 79 तो 78 मेरे हिसाब से लास्ट आइटम है फिर से में रिपोर्स में गया और रिपोर्स में डीटेल रिपोर्ट में गया इतम है रिपोर्स में गया रिपोर्स में गया गया करांन डेसे लिख फम वन तू लास ऐटम गया तीन थी अटी शाय थे आपको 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 आ रहा है और पूरे आइटम बता रहे हैं कितने कितने से हैं फिर यहां पर आपको टोटल आ रहे हैं के यही मेंज चीज है बिलवाइस तो आपको जस्त मैं दिका रहे तो बिलवाइस रिपोर्ट वाली बी और इसमें बिलवाइस भी है कि अब इस मशीन में रिपूर्ट की बात करें तो इस मशीन का कोई तोड़ नहीं है आज तक कॉम्पाक्ट डिजाइन में कोई भी कंपनी ने ऐसा मशीन नहीं बनाया जो वेब बीपी जॉय को तोड़ दे सकें क्योंकि इस मशीन की खासियत यह है भाईयों कि इसमें आप एक साल भर तक का कोई भी रिपूर्ट निकाल सकते हो जाएं